अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ kalakand की recipe SHARE करने जा रही हूँ, जो कि हम बनाएंगे Milk powder के साथ। इसमें दूध वगैरह का इस्तेमाल नहीं करेंगे और ये बहुत ही इंस्टेंटली बन जाती है। तो चलिए हम इस recipe को देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है और गैस की फ्लेम अभी ऑन नहीं है। यहाँ पर मैं 250 ग्राम Milk powder ले रही हूँ और साथ ही में हम वन एंड हाफ कप पानी ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई भी गुठलियाँ वगैरह नहीं होनी चाहिए, लम्स फ्री करना है हमें इसे। तो हम इसे इस तरह से चला लेंगे, पहले मिक्स कर लेंगे। जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और इसे थोड़ा सा पका लेंगे। बेसिकली हमें इसे थोड़ी देर ही पकाना है, ज़्यादा देर नहीं कुक करना है। तो हम थोड़ा सा तीन से चार मिनट हो जाएगा बस, जब तक ही इसे स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। और जब ये इस तरह सा हो जाए तो यहाँ पर मैंने टू टेबलस्पून लेमन जूस लिया है। इसे थोड़ा-थोड़ा हम इसमें ऐड करेंगे। हमें दूध को फाड़ना है अभी इस स्टेज पे, तो हम इसमें थोड़ा सा लेमन जूस ऐड करेंगे हाफ क्वांटिटी में और इसे मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने next बैच भी ऐड कर दिया है। लेमन जूस को जब भी आप ऐड करो, सिर्फ अच्छे से आप इसे छान लीजिए, कोई भी आपके पास स्ट्रेनर हो उसकी मदद से। ये देखिए यहाँ पर हमारा जो दूध है वो फटना स्टार्ट हो गया है। तो ये देखिए इस तरह से इसे मिक्स करते जाएंगे। अभी हम इसमें हाफ कप शुगर ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, और अभी हमें इसे अच्छी तरह से कुक करना है, यानी मीडियम फ्लेम पे हमें इसे कंटिन्यूसली स्टर करना है। इस तरह से आप चलाते जाओगे तो हमारा जो kalakand है वो रेडी हो गया है। तो यहाँ पर रोज़ एसेंस का इस्तेमाल किया है मैंने। आपके पास केवड़ा और कोई भी इलायची पाउडर वो भी आप इस स्टेज पे डाल सकते हो। तो और दो मिनट आप इसे और चलाओगे तो ये इस कलर में आ जाएगा। तो हमें ये कलर जो चाहिए वो एकदम परफेक्ट है। तो यहाँ पर हम इस, इसकी फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। हमें इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है वरना ये हार्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने एक प्लेट ले ली है, इसमें थोड़ा सा घी लगा दिया है और ब्रश की मदद से इसे हम अच्छी तरह से फैला लेंगे। और मैंने नॉर्मल प्लेट का ही इस्तेमाल किया है और इस पे हम हमारे kalakand को रख देंगे और जो भी शेप चाहिए आप इसे उस तरह से रख दीजिएगा। तो अभी हम इसे कट करने वाले, इसीलिए मैंने इसे स्क्वायर शेप में रख दिया था और थोड़े टाइम के लिए रख देंगे, लाइक फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के लिए ये सेट हो जाती है आसानी से। और आप फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के बाद देखोगे तो आपका इंस्टेंटली kalakand रेडी हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये इंस्टेंट recipe पसंद आई होगी। Recipe पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड SHARE ज़रूर करिएगा, साथ ही में चैनल को भी सब्सक्राइब।